हेलो दोस्तों, नमस्कार। MCC CLASSES में दोस्तों आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश का करंट अफेयर पार्ट नंबर टू। तो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों, और पार्ट नंबर वन बन चुका है जो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, मध्य प्रदेश का करंट अफेयर जो कि 2018 से लेके 2020 तक का मैं आपको पढ़ा रहा हूं दोस्तों। इसमें मिक्स क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, और जल्दी से दोस्तों इसको शेयर जरूर कीजिएगा क्योंकि बड़े ही मुश्किल से करंट अफेयर मिला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल हमारा सर्च कर सकते हैं। टेलीग्राम है आपका MCC CLASSES BIAORA, जो अपने चैनल का नाम है वही अपने टेलीग्राम चैनल का नाम है, तो आप सर्च कर सकते हो, उससे जुड़ सकते हैं दोस्तों। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आता है आपका करंट अफेयर 2020 में कि 2020 में दोस्तों मध्य प्रदेश के कितने व्यक्तियों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया। तो मध्य प्रदेश में जो व्यक्ति हैं टोटल चार व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मध्य प्रदेश के बता रहा हूं सिर्फ मैं, ठीक है। तो चार हैं, वो कौन-कौन से हैं? तो सबसे हम बात पहले बात करेंगे, पहले हैं अब्दुल जब्बार। क्या है दोस्तों? अब्दुल जब्बार, जो कि एक सामाजिक कार्यकर्ता है। सालिका यानी कि क्या है? सामाजिक कार्यकर्ता है आपके, ठीक है। तो जब्बार साहब याद रखिएगा, सामाजिक कार्यकर्ता एक नंबर। दूसरे पे है अपने डॉक्टर पुरुषोत्तम दाधीच, ठीक है। तो डॉक्टर पुरुषोत्तम दाधीच जो है कथक के गुरु हैं दोस्तों। क्या है? कथक जो नृत्य है उसके गुरु हैं और इनको यह पुरस्कार मिला है। तो पुरुषोत्तम जी याद रख लीजिएगा दोस्तों, या दाधीच याद रख लीजिएगा, कथक में दाधीच, ठीक है। फिर आते हैं डॉक्टर लीला जोशी। तो डॉक्टर लीला जोशी एक डॉक्टर है दोस्तों, इन्हें को चिकित्सा के क्षेत्र, चिकित्सा के क्षेत्र में ये, तो इनको भी पुरस्कार मिला है। चौथे हैं अपने नेमनाथ जैन। तो नेमनाथ जैन जी जो व्यापार हैं दोस्तों, क्या है ये व्यापारी हैं, उद्योगपति हैं, तो इन चार व्यक्तियों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया 2020 में। तो जब्बार साहब सामाजिक कार्यकर्ता, पुरुषोत्तम जी कथक से है, लीला जोशी चिकित्सा और नेमनाथ जैन जो कि आपके उद्योगपति हैं। अगली बात करते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय लता मंगेशकर जो सम्मान है 2018 का, वो किसे दिया गया? आप जानते हैं लता मंगेशकर जो कि आपकी इंदौर से है, है ना, मध्य प्रदेश में, और इनके नाम से पुरस्कार है, यह दिया गया कुलदीप सिंह को, ठीक है। सिंगर है ये कुलदीप सिंह, इनको ये पुरस्कार दिया गया। 2018 का बात कर रहा हूं मैं। अगला प्रश्न आता है, मध्य प्रदेश में किस शहर में अवंती मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया देवास में दोस्तों। कहाँ किया गया? देवास जिले में। तो है ना, ये याद रखना, फूड प्रोसेसिंग मंत्री ने इनका उद्घाटन किया था, अवंती मेगा फूड पार्क, जो कि देवास में किया गया दोस्तों। अगला दोस्तों आईफा अवार्ड, आपने सुना होगा, ये तो चर्चा में भी रहा है कि आईफा अवार्ड 2020 कहाँ होगा। तो इस बार आईफा अवार्ड 2020 है जो मध्य प्रदेश के दो शहर हैं, एक इंदौर और भोपाल, यहाँ पे आयोजन होगा दोस्तों, है ना। अभी फिलहाल ये पोस्टपोन्ड है क्योंकि कोरोना काल चल रहा है इस कारण से, पर आपको याद रखना है कहाँ पे प्रस्तावित है, तो इंदौर और भोपाल में यह प्रस्तावित है दोस्तों। अगला प्रश्न की मैं बात करूंगा। अगला प्रश्न आता है इसमें कि राज्य के किस हॉकी खिलाड़ी को एफ आई एच यानी कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ है ना, फेडरेशन इंटरनेशनल डी हॉकी ने, हॉकी द्वारा rising star of the year, क्या है दोस्तों, rising star of the year 2019, 2019 किसे चुना? तो ये चुना विवेक सागर प्रसाद को। किसको चुना? विवेक सागर प्रसाद को एफ आई एच ने चुना 2019 का rising star of the year. Very important है क्योंकि मध्य प्रदेश का करंट अफेयर चल रहा है दोस्तों, याद रखना। अगला है प्रधानमंत्री मातृ वंदना सप्ताह। क्या आ गया दोस्तों? प्रधानमंत्री मातृ वंदना सप्ताह के क्रियान्वयन के लिए प्रदेश को देश में कौन सा स्थान मिला? तो प्रदेश को देश में मिला तीसरा स्थान। ये सप्ताह की बात करिए, ठीक है, और ये सप्ताह कब से कब तक चला था? 2 से 8 दिसंबर 2019 को चला था और यह योजना चली थी आपकी 1 जनवरी 2017 से। ये पूरे जिले में, मतलब 1 जनवरी 2017 को पूरे जिलों में यह लागू कर दी गई थी, ठीक है। ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा यह राशि दी जाती है, पुरस्कार दिया जाता है, ये स्थान प्रदान किया जाता है। तो सप्ताह की दृष्टि से थर्ड है और साधारण रूप से देखा जाए तो प्रथम है, ठीक है। और भी आप मातृवंदना योजना जो है इसकी डिटेल दोस्तों आप हमें कमेंट में कीजिए, ताकि मैं आपको, आप सभी लोग इसको थोड़ा-थोड़ा भी कमेंट करेंगे, जितनी डिटेल आप कर सकते हैं कमेंट में उसको कमेंट कीजिए, ताकि मैं आपको अगले दिन इसके बारे में बताऊं दोस्तों फिर, ठीक है। मैं जिसकी अच्छी कमेंट रहेगी उसका अपन थोड़ा डिस्कस करेंगे उस चीज़ को, ठीक है। अगला प्रश्न आता है आईपीएस ऑफिसर्स, ठीक है। आईपीएस ऑफिसर का एक कॉन्क्लेव हुआ था 2020 में दोस्तों, ठीक है। तो आईपीएस ऑफिसर कॉन्क्लेव 2020 किस शहर में आयोजित किया गया? तो यह किया गया था भोपाल जिले में। किस जिले में, कहाँ पे किया गया, मतलब भोपाल में यह आयोजन किया गया था, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपने राज्य मध्य प्रदेश में हुआ है, ठीक है। फिर आता है देवेंद्र कुमारी, दोस्तों इनका निधन हो गया है। देवेंद्र कुमारी जो कि राजनीतिक, राजनीतिज्ञ थी, यानी कि राजनेता है आपकी देवेंद्र कुमारी। अब मैं बात करता हूँ देवेंद्र कुमारी क्या है, जो अपना मध्य प्रदेश था, अविभाजित मध्य प्रदेश, उसमें मंत्री रह चुकी हैं, ठीक है, इसलिए एक इंपॉर्टेंट हो गया। और वर्तमान में ये छत्तीसगढ़ राज्य में, राज्य के अंतर्गत आती है दोस्तों, ठीक है। तो देवेंद्र कुमारी याद रखना है ना, इनका पुत्र, इनके पुत्र भी जो भी वर्तमान मंत्री हैं दोस्तों, ठीक है। अगली बात करता हूँ 2018 एमपी विधानसभा में किस क्षेत्र में सबसे अधिक मतदान हुआ? तो मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में सबसे अधिक मतदान हुआ? तो वो हुआ था दोस्तों, विधानसभा 2018 की बात कर रहा हूं, ये आपका छिंदवाड़ा में हुआ। और छिंदवाड़ा कितने प्रतिशत हुआ यहाँ पे? 83.98, ठीक है, तिरासी दशमलव अंठानवे प्रतिशत यहाँ पे मतदान हुआ था। तो ये आज का आपका करंट अफेयर है दोस्तों। मैं डेली थोड़े थोड़े टुकड़ों में आपको पूरा 2018 से 20 तक का करंट अफेयर करवा दूंगा, ठीक है। बस आप थोड़ा सपोर्ट की मुझे आवश्यकता है, तो इसको आपको शेयर करना पड़ेगा उसके लिए दोस्तों, ठीक है। तो जल्दी से शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। और अब आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।